Uma Bharti ने अब पीएम मोदी के खिलाफ खोला मोर्चा। पीएम मोदी ने ओबीसी वर्ग के साथ किया बड़ा धोखा। जिस बिल का करते रहे विरोध, उसी को ले आई BJP. देश के ओबीसी BJP को नहीं छोड़ेंगे। BJP के दिग्गज नेता और एमपी की पूर्व सीएम और Modi Sarkar में कैबिनेट मंत्री रही Uma Bharti के तेवर हर दिन के साथ तीखे होते जा रहे हैं और उनके निशाने पर है अपनी ही पार्टी। Uma Bharti के बयान अब तक राज्य की शिवराज सरकार को परेशान कर रहे थे। शिवराज Uma Bharti को मनाने की कोशिश भी कर रहे थे, लेकिन अब उमा की नाराजगी शिवराज के साथ पीएम मोदी से भी हो गई है। उमा ने पहली बार पीएम मोदी को ही अपने निशाने पर ले लिया है और इसके पीछे सबसे बड़ा कारण भी Uma Bharti ने साफ कर दिया है और वो कारण है एक बिल जिसका सबसे पहले Uma Bharti ने ही विरोध किया था और आज पीएम मोदी उसी बिल को ले आए हैं। बात महिला आरक्षण विधेयक बिल के प्रावधानों को लेकर है, जिसके बाद उमा की नाराजगी खुलकर सामने आ गई है और वो Sonia Gandhi के समर्थन में खड़ी हो गई हैं। उमा की BJP से बगावत और Congress से बढ़ती करीबी को लेकर हम आज करेंगे चर्चा। नमस्कार, मैं हूं परवीन शेख, आप सभी का हमारी स्पेशल रिपोर्ट में बहुत बहुत स्वागत है। तो बात करते हैं Uma Bharti के पीएम मोदी के खिलाफ भरी हुंकार की। महिला आरक्षण बिल में ओबीसी रिजर्वेशन नहीं है, ये ओबीसी विरोधी है। उन्नीस सौ छियानवे में BJP ने बिना ओबीसी आरक्षण के बिल पेश किए जाने का विरोध किया था। जिस प्रावधान को लेकर जताई थी BJP ने आपत्ति, अब Modi Sarkar उससे पीछे हटी। बिल में बदलाव नहीं हुआ और कानून बना तो BJP को होगा बड़ा नुकसान। दरअसल Modi Sarkar महिला आरक्षण बिल संसद में लाई और उसे लोकसभा ने पास भी कर दिया। उसमें ओबीसी और अल्पसंख्यक वर्ग की महिलाओं के लिए आरक्षण का प्रावधान नहीं है और इसी मामले को Congress संसदीय दल की नेता Sonia Gandhi ने लोकसभा में उठाया था और कहा था कि हम इस बिल का समर्थन करते हैं, लेकिन इससे कमजोर वर्ग की ओबीसी महिलाओं के लिए भी कोटा होना चाहिए और इसी का समर्थन Uma Bharti ने कर दिया है। उमा ने सोनिया के बयान का समर्थन करते हुए कहा है, उन्नीस सौ छियानवे में एचडी देवगौड़ा की सरकार महिला आरक्षण बिल को लोकसभा में लेकर आई थी, लेकिन उस बिल में ओबीसी वर्ग की महिलाओं के लिए आरक्षण नहीं था, इसलिए मैंने इसका विरोध किया था। मेरे विरोध के बाद देवगौड़ा सरकार ने इस बिल को स्टैंडिंग कमेटी में भेज दिया, जिसे 2010 में यूपीए सरकार ने राज्यसभा में पेश किया था, लेकिन ये लोकसभा से पास नहीं हो पाया। Uma Bharti ने कहा कि अब जो बिल Modi Sarkar लेकर आई है उसे देखकर मैं बेहद सदमे में हूं। मैं सोच भी नहीं सकती थी कि इस तरह का बिल संसद में BJP की सरकार पेश करेगी। जैसे ही बिल की जानकारी हुई और ये पता चला कि इसमें ओबीसी वर्ग के लिए आरक्षण नहीं है, तो मैंने पीएम मोदी को पत्र लिखा है और उनसे मांग की है कि ओबीसी वर्ग को बिल में शामिल किया जाए, लेकिन इसका जवाब नहीं मिला। Uma Bharti ने कहा है कि ओबीसी वर्ग कहाँ है। देश में BJP को पहले ओबीसी वर्ग के लोग वोट नहीं देते थे ओबीसी वर्ग का वोट गैर BJP दलों को मिलता था क्योंकि वहां इस वर्ग को सम्मान मिलता था, उन्हें ऊंचे स्थान पर बैठाया जाता था। ये वोट लालू, मुलायम, Congress और दूसरी पार्टियों को मिलता था, लेकिन BJP को ओबीसी वोट नहीं देते थे। लेकिन पिछले 10 से 15 सालों से BJP में भी उन्हें सम्मान मिलने लगा तो ओबीसी BJP के साथ आ गए। लेकिन अब महिला आरक्षण बिल ने उन्हें फिर से नाराज कर दिया है। मैंने जैसे ही ये बिल देखा मैं सन्न रह गई, क्योंकि जो उनकी मांग थी कि इसमें ओबीसी वर्ग की महिलाओं के लिए भी कोटा होना चाहिए, वो उन्हें नहीं मिला है। हमें ओबीसी वर्ग का भरोसा नहीं तोड़ना चाहिए। जो बातें Sonia Gandhi ने संसद में कही, वही बातें Uma Bharti ने संसद के बाहर कही हैं। सोनिया की हर बात का Uma Bharti ने समर्थन किया है और समर्थन करती हुई दिखाई दी। साथ ही ये भी साफ कर दिया कि इस बिल के सहारे अगर BJP महिलाओं के वोट हासिल करने पर विचार कर रही है तो ये उसकी सबसे बड़ी भूल होगी। ओबीसी वर्ग BJP से नाराज हो सकता है। वैसे इस बात के संकेत तो BJP के दूसरे नेताओं ने भी दिए थे। दावा तो यहां तक किया जा रहा है कि अगर BJP ने ओबीसी वर्ग की मांग को स्वीकार नहीं किया तो 2024 में BJP को बड़ी हार का सामना करना पड़ेगा। साथ ही 2027 में BJP की यूपी की सरकार भी चली जाएगी, क्योंकि ओबीसी वर्ग में सबसे ज्यादा नाराजगी यूपी और बिहार में देखी जा रही है, जहां BJP को ओबीसी वर्ग का समर्थन मिलता रहा है। ओबीसी वर्ग का गुस्सा 2024 में BJP को करेगा सत्ता से बाहर। संसद में पूरे विपक्ष ने की मांग, महिला आरक्षण में ओबीसी वर्ग की महिलाओं को भी किया जाए शामिल। Uma Bharti के बयान के बाद अब BJP दिखाई दे रही है बैकफुट पर। पहले से ही अपनी ही पार्टी के खिलाफ मोर्चा खोल चुकी है Uma Bharti. BJP महिला आरक्षण विधेयक का क्रेडिट लेने की कोशिश कर रही है, लेकिन Uma Bharti ने BJP को पूरी तरह से बैकफुट पर धकेल दिया है। उन्होंने साफ कर दिया है कि इस बिल को लेकर सबसे ज्यादा गुस्सा ओबीसी वर्ग में है। उन्होंने Sonia Gandhi के सुर में सुर मिलाया है। वैसे ये पहला मामला नहीं है जब Uma Bharti ने अपनी ही पार्टी के खिलाफ मोर्चा खोला हो। BJP इस समय मध्य प्रदेश में जन आशीर्वाद यात्रा निकाल रही है और इन यात्राओं में Uma Bharti दिखाई नहीं दे रही हैं और इसके पीछे का सबसे बड़ा कारण है उमा को यात्राओं का न्योता ही नहीं दिया गया। यात्रा के रथ पर जो बैनर लगा है उस पर से भी Uma Bharti गायब हैं। रैली के लिए जगह-जगह जो मंच सजाए जा रहे हैं उस पर भी Uma Bharti को जगह नहीं दी गई है, जबकि वो पूर्व सीएम हैं और उनके नेतृत्व में ही BJP ने Congress से सत्ता छीनी थी। उमा ने कहा था कि उन्हें परिवर्तन यात्रा में नहीं बुलाया गया है और अब वो बुलाएंगे तो भी नहीं जाऊंगी, आरंभ में नहीं गई तो अंत में भी नहीं जाऊंगी। 25 सितंबर को भोपाल में यात्राओं का समापन होगा, पीएम मोदी की रैली होगी, मुझे भी बुलाया गया तो मैं भी इस रैली में नहीं जाऊंगी। साफ है Uma Bharti BJP से नाराज हैं और अब उनकी नाराजगी का डर BJP को एमपी विधानसभा चुनावों में दिखने लगा है। Uma Bharti की नाराजगी से BJP को हो सकता है बड़ा नुकसान। लोधी मतदाताओं पर Uma Bharti की है जबरदस्त पकड़। मध्य प्रदेश में 6 से 7 फीसदी के बीच में लोधी समुदाय की आबादी है। 75 से 80 सीटों पर निर्णायक भूमिका अदा करते हैं लोधी मतदाता। Uma Bharti को मध्य प्रदेश में लोधी समुदाय की सबसे बड़ी नेता माना जाता है और वो BJP से अपनी नाराजगी का खुलकर इजहार कर रही हैं। अगर Uma Bharti की नाराजगी BJP से बनी रहती है तो BJP को जबरदस्त नुकसान हो सकता है। दरअसल मध्य प्रदेश में करीब तेरह लोकसभा सीट और करीब पिछहत्तर से अस्सी विधानसभा सीटों पर लोधी मतदाता निर्णायक स्थिति में है। खासतौर पर ग्वालियर, चंबल, बुंदेलखंड, मध्य भारत की अधिकांश सीटों पर ये काफी असर डालते हैं। मध्य प्रदेश की बालाघाट, दमोह, विदिशा, सागर, खजुराहो, होशंगाबाद, गुना, शिवपुरी सहित कई ऐसी लोकसभा सीटें हैं जहां लोधी समुदाय किसी भी उम्मीदवार की हार तय कर सकते हैं। ऐसे में BJP को डर लग रहा है, अगर Uma Bharti नाराज रहती हैं तो इसका नुकसान पार्टी को विधानसभा चुनावों में उठाना पड़ेगा। Uma Bharti पहले से ही नाराज चल रही हैं। पिछले विधानसभा चुनाव में Congress और BJP के बीच कांटे की टक्कर हुई थी। दोनों ही दलों में सिर्फ पांच सीटों का फासला था। Congress को 114 और BJP को 109 सीटें मिली थी, जबकि वोट शेयर की बात की जाए तो BJP को इकतालीस दशमलव शून्य दो प्रतिशत और Congress को चालीस दशमलव नवासी प्रतिशत वोट मिला था, यानी यहां भी मामला बराबरी का था। ऐसे में अगर Uma Bharti लोधी समुदाय से अपील करती हैं कि वो अपनी मर्जी से वोट डालें, जो उसके हित में हो उसे वोट दें, ये भूल जाए कि Uma Bharti के चलते वो BJP को वोट करेगा। पहले अपना हित सोचे फिर कोई पार्टी देखे, क्योंकि Uma Bharti ये बात भी कह चुकी हैं। तो ये थी हमारी स्पेशल रिपोर्ट। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें और शेयर करें। देखते रहिए db live. नमस्कार।
हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए यूट्यूब पर टाइप करें db live, सब्सक्राइब बटन को क्लिक करें और बेल आइकन को दबाना न भूलें ताकि खबरें आप तक पहुंचती रहें। देखते रहिए db live, क्योंकि यहाँ हैं खबरें लगातार। हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए यूट्यूब पर टाइप करें db live, सब्सक्राइब बटन को क्लिक करें और बेल आइकन को दबाना न भूलें ताकि खबरें आप तक पहुंचती रहें। देखते रहिए db live, क्योंकि यहाँ हैं खबरें लगातार।